RECS का Heart to Rex Heart rate को normalize करता है और high blood pressure को कम करता है RECS का Heart to Rex dietary syrup अर्द नाजाद नेशनल अर्द यनिवर्सिटी के ख्याम से उर्दो जबान के गेसू सवानने का काम सिर्फ नहीं किया गया बलके अदब के अदब के अलावे दिगर मोशब़ात पर भी उर्दो में किताबें फराहम करके एक बड़ा काम अंजाम दिया गया इससे अर्द ये तालीम के दर्जन और रवायती और फासलाती कोर्से के दरिये यनिवर्स्टी उर्द दान तफ़के के अपनी माधरी जमान में आला तालीम हासिल करने के खाब को शर्मिंद ये ताबीर कर रही है सरकारी और नीम सरकारी एदारों के लावे बहुत सी वेब साइट्स भी अर्दु जबान और तके फरों का काम बड़े पैमाने पकर रही हैं जिनमें रेखता.com.org सरिफ हेरिस्ट है एक महिब अर्दु जनाब संजी उसराफ की खियादत में रेखता की वेब साइट पहजारों अर्दु किताबों को डिजिलाइज कर दिया गया है जिस से दुनिय तोर पर इस स्कॉलर्स भरपू फायदा हासिल कर रहे हैं घैर अर्दु जना तबके कोई जबान की शीरीनियत का हैसाद दिराने के लिए हर साल उस वेब साइट के जिरे तमाम जशन रेखता का इन लखाद बड़े पैमाने से पर किया जाता है मुझे इस बात का पूरा यक है कि अर्दु अपनी शीरीनी लताफत और पूर्जोर अंदाज में मतास्थिर करने की सलाहियत की बिना पर एक कीसी सदी में यकिनी तोर पर मजीद वसत अख्यार करेगी और दिलों को जोडने में पूर जोड़ने में पूर्जोश अमर लिख लाएगी अर्दु ने कौमी यक जहती इत्हास से भी अपनी शनाक्त को मनोगर किया है ये एक जिन्दा जबान के अलामत है जिससे इफादियत और मकसदियत का अंदाजा लगाया जा सकता है अर्दु जबान इजहार का बेहतरीन मौरका है जिसमें माना और मफहूम की स्कीराई और गहराई मिलती है एक पहल जाती है जो वो खुश्बू है दिल के अंदर बसी तू है तुछ पे लाकों ने दिल नसार किये तू हमारी जबान अर्दु है दिलों पे इसका है रा जब तक मुखालिफों से नडर सकेगी जबाना चाहे हजार बदले जबान अर्दु नमर सकेगी शुक्रिया नहायती मालूमात अफजा मकाला डॉक्टर इमाम आजम पेश कर रहे थे और मौदू था एक कीस्वी सदी में अर्दु की आलमगीर मकबूलियत और अब खलीज से तश्रीफ लाए जनाब मकसूद अन्वर साब से मैं गुदारिश कर रहा हूँ जो आप कतर से तश्रीफ लाए हैं कि अपना मकाला पेश फरमाएं जनाब मकसूद अन्वर साब जी हाँ अखतार नहीं अराकी ने मजलिसे सुदूर खातिनों हज़रात असलाम अलेकुम मेरे मकाले का उन्वान है अर्दु सबान मौजूदा आलमी तनाजर में मकसूद अन्वर मकसूद कतर से शेक्षपियर ने कहा था जबान में क्या रखा है लेकिन अर्दु के हवाले से शेक्षपियर का ये कौल इसके बरखलाफ मालूम बढ़ता है क्योंके नाम अर्दु एक ऐसी जबान का नाम है जिसमें अर्बी की तलाकत और जामियत फार्सी की शीरनी और हलावत तुर्की की वसी और कल्बी बंगला की रवानी हिंदी का अपना पन और अंग्रेजी और इस्पानवी जबान की बेशमार इस्तलाहात जबात और अहसासाद के साथ अपने तौलीदी अमल से लेकर तखलीगी अद्वार तक इनसानी अगदार को अपने अंदर समुए हुए है जो के शक्सप्यर के कौल को गलत साबित करते हुए चीख चीख कर जबान और अदब के उफक पर फलक शिगाफ नारों से ये ऐलान करते हैं कि अर्दू जबान में बहुत कुछ रखा है यूं तो जदीद अर्दू अदब की तारीख का आगाज 1857 इस्वी में हुआ और अंग्रेजों ने मुगलिया सल्तनत के आखरी बादशाह को सिकष्ट देकर कायद बंद की सोहुबते काटने के लिए रंगून रवाना कर दिया और खुसां मुसल्मानों को अपना सबसे बड़ा दुश्मन गरदाना मुसल्मानों की कश्टी हालात के तुफानों से टक्रा रही थी और इसके डूब जाने का खत्रा लाहक था उसी वक्त के मुसल्म आजम और मुफक्रे कौम मिल्दत सरसेयत अहमद खाने अपनी कौम जबान को बचाने के लिए वक्त के तकाजों के हमराह चलना बहतर समझा और अपने रुफा के साथ मिलकर माज़ी की लफाजी वाली नसर निगारी और हकायक से दूर रखने वाली शायरी के खलाफ ना सिर्फ आवाज उठाई बलके अमली अगदाम भी किये सरसेयत की बलंद पाया तामीरी सोच औ फिक्र की इक्तदा करते हुए अपने ताउर के माया नाजद अदवी मौरिख मुहम्मद हुसाइन आज़ाद और माहिर फिक्रोफन मौलाना अलताफ हुसाइन हाली ने अपनी तहरीरों से सरसेयत के तामीरी ख्यालात को इस तरह तशहिर की कि जिसे मौजूदा आलमित तनाज़ुर में सियास्त, तालीम, माशरती इसलाह और अर्दू जबान अदब की तरक्यी का सबब समझा जा सकता है दाग ने कहा था अर्दू है जिसका नाम हमी जानते हैं दाग हिंदू सिता में थूम हमारी जबान की है दरजबाला दो मिस्रे आज के हालात और इन हालात में अर्दू का आजादी के बाद बेशुमार मसाइब औ आलाम से गुजरने के बावजूद लोगों के सर चड़कर बोलना अपनी अहिमित औ इन्फरादियत का खमाज है दरसल अर्दू जिस दवान का नाम है जो इसे बोलना चाहता है वो इसे बोलने की अदा बदलाती है जो इसे समझना चाहता है वो इसे शवूर बखशती है जो इसे अपनाना चाहता है ये उसी के होकर रह जाती है ये अर्दू की चाशनिया और जास्बियत ही है कि अर्दू दुश्मनी से अपनी सियासी रोटियां सेखने वाले लोग भी अर्दू के अलफास सीखने और बोलने के लिए कुशा दिखाई पड़ते है किसी भी कौम की पहचान मिटानी हो उसका तशक्ष मिटाना हो इसका आसान और सबसे आसान तरीका है उस कौम की जबान चीन ली जाए चौके किसी भी कौम की तारीख तहजिब और तमद्दू की नमाइंदगी उस कौम की जबान ही क्या गरती है आज आलमी सता पर अंग्रेजों की हुकूमत खत्म हो चुकी है इसके बावजूद हुकूमत हिंद बरतानिया ने अंग्रेजों की बाला दस्ती कायम रखने के लिए और आलमी पैमाने पर इसके फरोग के लिए आज भी कूशा है और जब मैं वतने अजीज हिंदुस्तान की जानिब देखता हूँ तो खुशी होती है कि हिंदुस्तान में जनम लेने वाली दकन के आगोश में पलने वाली लखनों में चवान होने वाली और दिल्ली को तिवाना बनाने वाली हिंदुस्तानी जबान चीनी है जिसे लगभग एक अरब 49 करोड लोग बोलते हैं जबके दूसरा नंबर उर्दू का है और तीसरे नंबर पर अंग्रेजी है हाँ मैं शायर भी हूँ मैं अपना ही शेरे कोड कर देता हूँ इसको जादू नहीं तो क्या कहिए इसको जादू नहीं तो क्या कहिए दिल मचलता हो जिस जबाँ के लिए अब तो आलम ये है के हिंदोस्तान और पाकिस्तान से जाकर दुनिया के मुख्तलिफ कित्तों में बसने वाले लोग खाव वो कतर में हो या बहरेन में सौदी अरब में हो या कोईत में वो बरतानिया जर्मनी कनाडा हो या अमेरिका दुनिया के कौने कोने में अर्दू की नई नई बस्तियां आबाद कर रखी हैं अर्दू की तरक्य और तर्वीज के लिए दुनिया की मुख्तलिफ अद्वी तन्जीमों ने की कोशिशें जहां काबिल सताईश हैं वहीं तमाम तर मन्फी ख्यालाद रुजहनाद से कोसो दूर कौमी कौंसिल बराय फरोग अर्दू जबान नई देहरी ने मस्बत पहलों को बरुए कार लाते हुए इसे आलमी सता पर नुमाय मकाम दिल्वाने के लिए कई अगदामाद किये हैं जो रोज रोज रोशन की तरह आया है जिस पर हम हिंदुस्तानियों को फखर होना चाहिए मैं मुहिबान अर्दू की काविशों को सलाम करता हूँ और यहां आलमी कांफरेंस में मौझूद दुनिया के मुक्तलिफ कितों से तश्रीफ लाए हुए अर्दू की दरखशंदा सितारों को देखते हुए दाख दहलवी का तहरीफ शुदा मिस्रा जो पूरी दुनिया में मशूर हो चुका है मौझूदा आलमी तनाजूर में दावे के साथ कह सकता हूँ कि सारे जहां में धूम हमारी जबाँ की है अर्दू जबाँ जिन्दाबाद पाइंदाबाद मौझूर में बता दूँ मैं अर्दू बज में अर्दू कतर और बज में सदफ का रुकन हूँ और नाइंटिन फिफ्टी नाइन के तन्जीम है सबसे पुरानी तन्जीम जिसका मैं वाइस परस्रेंड भी हूँ बहुत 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 शुक्रिया देखें मकाला निगार हज़राद कैसे मुक्तसर और जामे मकाला लिखा जाता है वो जनाब मकसूद अन्वर साब ने पेश किया और अब मैं इस इजलास के आखरी मकाला निगार को आवाज दे रहा हूँ जो बहुत दूर से साथ समंदर पार से तश्रीफ लाएं हैं मेरी मुराद है डॉक्टर अब्दॉल्ला साब से जो यू ऐसे से तश्रीफ लाएं है आईए आप अपने मकाले का मौदू भी बता दे हैं डॉक्टर अब्दॉल्ला साब मैं अपना तारुफ जो है वबाद में खाने के वक्त कर दूँगा तो इस वब मत पूशे हैं मुझसे दूसरी बात एक अब्दॉल्ला गाजी साहब हैं एक सेमिनार हो रहा था वाशिंटन में नियॉयर्क में वहां तीन मकर्रिर थे तो दो लोग अंग्रेजी में बोल रह थे अबिदुला गाजी साहब को अर्दू में बोलना था तो आयद कहने लगे अर्दू में तो दस मिनिट में कोई बात कही नहीं जा सकती तो मसला यह बार का मैं यह पंदरह बीस पेज है मेरे पास लेकिन मुझे मालूम है आप लोग सेशुरेट हो चुके हैं इसलिए मैं जहमत नहीं दूँगा इसमें से मैं तमाम चीज़ें छोड़ता हुआ चला जाओंगा तसलसल जरूर खराब होगा लेकिन आप लोग बोरियस से बच जाएंगे अब मेरा मौजू है पहले तो यह बता दूँ कि शमाली अमरिका में खवातीन शोरा मौजुवात का एक अजमाली जाएजा और यह इसकी तफसीर में नहीं जाओंगा कि यह क्यों चुदा है मैंने बार कैप अगर आप खवातीन की शायरी पे नज़र डाली जाए तो अधा जाफरी और जहरा निगा का धीमा लहजा हो गया काम अच्छा फहमीदा रियाज और किश्वर नाहीद के इतजाजी असलूब और परवीन शाकिर की रूमानी गनायत तक सेकड़ों रंग नज़र आते हैं और रंगों के ही कौस औकदा शमाली अमरिका के उफक ब लहराती न और फलो शमाली अमरिका तक आप पहुँचा है और ये भी दुरुस्त है कि बाद में यहां के मकामी असरात तहजीबों के इंसलाक रहन सहन दूसरे समाजी और नखानगी अमूर के साथ यहां की ताजी हवा नई रोशनी और इधार की आजादी ने भी इन शायरात की शेरी शोरा से मुख्तलिफ हैं मुश्तरक मौजवात को भी शायरात में मुख्तलिफ तरीके से देखा है जैसे सिक्का जो है के काई होते हुए दोनों तरफ से मुख्तलिफ होता है इन मौजवात में मामता का जजबा औरत होने के हसास रिष्टों को निभाने का सलीका समझहता कर मौजवात लिये हैं जो अर्दू अदब में बिलकुल नए हैं मसला निकालोजी इन्वाइर्मेंट वगारा और चंद शायरात ने बहुत ही बोल्ड कदम उठाकर अमर के साथ औरत के जिसमें तब्दील होने वाली तब्दीलियों को अपनी नजमों का मौज़ू बनाया है य आमता के जजबे पर दो अशायर सिर्फ हैं यहां पर वो लम्हा जब मेरे बच्चे ने माँ पकारा मुझे मैं एक शाख से कितना घना दरखत हुई हमेरा रह्मान वो क्या गया कि दरो बाम हो गए तारीक मैं उसकी आँख से घर का दिया जलाती थी आप्दा करामत औरत होन याद आया यह सभीया सभा दिलों पर लिखा था वो खबर खुदा को थी हतेलियों पर फैसले हिना ने लिख दिये नए यह जहां का शेर है और दूसरी चीज़ एक खवातीन के मुक्तलिफ नजर आएगी कि हमारे हाँ जो अर्दू क्लैसिकल शायरी में माशूख जो है उस तसक्रा किया है तो तसकीर और तानीस का वाला जो वो डिरेक्ट रहा है यह जैसे दो शेर है मेरे आचल पर जिसने नमाजें पढ़ी देखते देखते फिर खुदा बन गया अतिया न्याजी दरियावत कर लिया है बसाया नहीं मुझे सामान रख दिया है सजाया नहीं पते हैं सिर्फ और एक बच्चे को जनम देने के अमल में जो जिस अहसाज जिस तकलीफ से एक औरत गुदरती है उसको वहाँ की कई शायरात नजम किया है जिसमें नमाया नाम तस्नीम आपदी और इश्रताफरीन का है मैं नजमों के अक्तसाबात पेश करने में जरा दिक् मैं यहां तस्नीम आपदी की एक नजम है कर्बे तखलीक सारी दुनिया के दर्ज जैसे की मेरे पहलू में आन बैठा था वक्त की नब्स थमगई जैसे एक सदा आई मुझको रोने की मेरे खालिक ने मेरे पहलू से एक नई जिन्दगी हवेदा की कर्बे तखलीक का सिलाय दिया दर्स से जिन्दगी उभराई इसी तरह से औरत अमर के साथ औरत के जिसमें जो तबदीलियां आती हैं उनको कई लोगों ने कई शायरात थे हैं जिसमें फरहजाई इश्रता अफरी शहला नकवी परवी इन शेयर के नाम नमाया हैं उन्होंने इस्ट्रोजन पर हिमन क्लोमिंग, मैनोपॉस जैसे सब्जेक्स को टापिक्स को नजम किया है, मैं इश्रत की नजम से थोड़ा सा इसस पड़ूँगा, वो है मन्य के उपसे नहीं आस, जीब दुख था, कि जिसका अहसास जाकते ही, मैं अपने महरिम, अपने हंदम से, अपनी, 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 सुरी अजीब दुख था कि ये हवाई जहाद में लिखने से मेरा हाथ काप गया था महाँ पर बहर कर अजीब दुख था कि जिसके एहसास जागते ही मैं अपने महरम अपने हम्दम से ऐसे नजरे चुरा रही थी कि जैसे मुझे में कहीं कोई जुर्म हो गया हो नजम आगे बढ़ती और खुदा से सवाल करती खुदाए सत्तार इसमतों को हजार परदों में रखने वाले सिफात में तेरी अदल भी है तो फिर मेरे और मेरे महरम के बीच तफरीख का सबब क्या है वजूद कीमिया गरी में ये बाँचपन का अताब तनहा मेरे लिए क्यूँ औरत के इस तहसाल पर मर्द माशरे में जो है इस पे ये भी मौदू हो रहा है वहां का कई शायरात का जिसमें सबसे जादा नुमाय नाम हमारे करनडा की शायरा नसीम सेयत का है जिनकी एक नजम आधी गवाही जिसमें पंदरो सौ साल पहले इसलाम से शुरू होने वाली जो प्रोग्रिसिव तहजीब के मनजमिद होने का गिला है और दूसरी नजम उनकी मैं दूसरी नजम से थोड़ा से एक टुकड़ा ले लेता हूँ मेरे फनकार जिसमें औरत को सिर्फ जिसम समझने वालों पर एक गहरा तंद है तू भला क्या मेरी तस्वीर बना पाएगा तेरे शेहकार में मुझ जैसी कोई बात नहीं अपनी तस्वीर मुझे आप बनानी होगी होश भी जुरत गुफतार भी बिनाई भी जुरत इश्ग भी जब्त की रानाई भी जतने जोहर मेरे नुमू की जागीर में है देख ये रंग जो ताज़ा मेरी तस्वीर में है मेरे फनकार इसी तरह से रेप के मुझे पर नजम है मैं इसमें से एक टुकड़ा सवाल हर निगाह का फक्त मेरे अज़ाब है बताओं क्यूं बदन मेरा गवाह मेरे खिलाफ है नजम आगे बढ़ती है फिर खत्म होती कि कहां की है ये मुनसफी रवायतों के चौक में अकेली दार पर चड़ूँ तनहा गुनागार हूँ ये उजमा सहर इनके बारे में मैं आखीर में मैं बताओंगा परवीन शेर और नसीम सेयद ने तहजीमों के तज़ाद और गुलबलाइजेशन से पैदा होने वाले जो कंस्यूमरिजम का कल्चर है जहां इनसान की जिन्दगी यूटिलिटी की यूटिलिटी भी माली फायदे और नुकसान में ना पी जाने लगी है बहुत से इन्होंने मौजवाद नजम किया जिसमें मरुवाना, मरसी किलिंग, हेल्थ इस्पा, ओल्ड फोक्स हॉम और नर्सिंग हॉम जैसी नजमें तखलीक पाई है इसी तरह से वहां पे माहौलियाद पे नजमें लिखी गई है एकालोजी एन्वार्मेंट से मतलिक जिनने नजहत सिदीकी नजम किया नजहत के हां मौजवाद जो हैं अमन आलम या यूनिवर्सल पीस का ये हिस्सा है कि इनसान की बगा के लिए वो हैवानात और नबातात की बगा को जरूरी समझती है उनकी नजम का एक हिस्सा कि धर्ती पानी और हवा सब मखलूग परिशां गम के जहर से अबर्दुआं और बारिश रंज से गिरियां पंची पशू दरख्त फूल फल सारे खौफ से लर्जां अपने नाइव की अपने नाइव की उफ्ताद पर खुद यजदां भी हैरां धेर आशोफ नुज़त और इसी तरह से कुछ घजलों में भी ये मुदू आया है वो हजारों वाब नूसी जंगलों का हुस्न क्या माने हमें जब सांस लेना कीमियाई तजर्बों में है हुमेरा रह्मान मैं और आगे छोड़ देता हूँ अमने आलम के हवाले से हिजरत पिछली साथ दहाईयों से बरसगीर का माशरा हिजरत के कई अज़ाबों से गुजरा है जो अर्दू शायरी का महरिक रा है औरत इस दुक को मुक्तलिफ तरह से महसूस करती है बाबल हम तो तरह आगन की चड़िया गाते गाते जब बच्चिया जवान होती है तो उन्हें आगई होती ही कि बाबल की आगन से सस्राल के चौकट के हिजरत एक एक अकीनी अमल है इस शरताफरीन ने अपनी खूबसूरत नजमों है हिजरत को नास्टिल्जिया के फार में महसूस करती है